देखिए, सबसे गंदी चीज क्या है, घटना घट, घट जाना बड़ी बात है, लेकिन उससे भी ज्यादा बड़ी बात है कि जो जिम्मेदार है वो उस पर राजनीति करने की कोशिश करें, इधर वाले चाहे उधर वाले। हमारी आंख में नमी नहीं आती, नहीं, हमारी आंख में आर्द्रता नहीं आती कि ये लोग मर गए। हम सोचते हैं कि इसमें वो कोई एंगल आयाम ढूंढ के लाओ जिससे वोट का मसला कुछ सधे। क्यों भाई? हम ये नहीं मान के चल सकते कि मेरे राज्य के लोग इस बीभत्स किस्म की मृत्यु को प्राप्त हुए। क्या ऐसा संभव है कि वो दस लोग अग्नि समाधि ले लिए? नहीं ना, मारे गए हैं ना कुंडी लगाकर। इसलिए ये सवाल खड़ा होता है, इसलिए खड़ा होता है। सत्ता की आंख जहां नम होना बंद हो जाती है वहीं से विसंगतियां पैदा हो, होना शुरू होती हैं। बौद्धिक जुगाली करना बहुत सरल है, वो आपको रास्ता भी दे देती है फॉर the time being निकल निकल के बच के भागने के लिए, लेकिन इतिहास आपकी जिम्मेदारी तय करता है, इतिहास जिम्मेदारी तय करता है। अपने अपने शासनकाल में सबने अपनी अपनी फाइलें दुरुस्त कर ली। कोई ऐसा मूर्ख है कि अपने शासनकाल में अपनी फाइलें दुरुस्त कर ले? लेकिन फिर भी इतिहास समीक्षा करता है और आपकी जिम्मेदारी तय करता है, आपका स्थान वहीं से निर्धारित होता है इतिहास में। ये ध्यान रखिएगा, अनंत काल तक सत्ता में कोई रह नहीं सकता। जो पश्चिम बंगाल माना जाता था कि वामपंथ का अजेय दुर्ग है, वहां वामपंथ को टॉर्च लेके ढूंढना पड़ रहा, टॉर्च लेके। कोई सोच सकता था? तो बाकी को भी ऐसा दर्प नहीं होना चाहिए। जिनके नाम से बंगाल जाना जाता था, जब वो ही उनकी पार्टियां ही गंगा सागर में विलीन हो गईं, तब बाकी क्या करेंगे? इतना जरूर ख्याल रखिए। और मैं तो राजनीतिक लोगों का भय देखता हूं, उनका कबूतर जैसा मन देखता हूं, दुनिया भर में बोलने के लिए वाचालता उनके ये होठों पर हमेशा तैरती रहती है कि कहीं से कोई अवसर आए तो बोले अग्निहोत्री जी हमारी भी एक बाइट करवाओ।
विषय समझ आए ना आए बोलना है, इस पर बोलने से इन बचना चाह रहे थे। क्यों भाई? आपको दस लोगों की मृत्यु पर यह कहने में भी संकोच है कि हाँ मेरा मन खराब है, मुझे कष्ट हुआ, शासन की ज़िम्मेदारी है, ये उनकी ज़िम्मेदारी थी। इतना बोलने में भी सही खराब है आपका, आपको डर लग रहा है, आप बहस में नहीं आना चाहते। अभी केरल, अभी भी ये बहस मध्य प्रदेश पर करो तो एक बुलाओ तेरह आएँगे। ये भारत की राजनीति का गिरता हुआ स्तर है, इसकी समस्या है। कौन किसके साथ अलाइन है, इससे अपराध की ग्रेविटी तय होगी क्या? कौन किसके साथ गठबंधन करेगा, इसके आधार पर टिप्पणियाँ तय होंगी अपराध पर? नहीं, बंगाल में जो हुआ वो भारत माता के माथे पर कलंक है। राज्य की भी ज़िम्मेदारी है और केंद्र की भी ज़िम्मेदारी है। देखे कि व्यवस्था संविधान के अनुकूल चले, लोगों को न्याय मिले, लोगों का जान माल की हिफाजत पहली गारंटी है। राजभवन और मुख्यमंत्री निवास में ये तू तू मैं मैं अंताक्षरी नहीं चलनी चाहिए, इसका भी कुछ निस्तारण होना चाहिए। इससे भी लोकतंत्र का मान घटता है और लोगों को बच के निकलने का रास्ता मिलता है। पश्चिम बंगाल में राजनीतिक हिंसा एक समस्या थी, है, और मुझे नहीं लगता कि किसी पार्टी का वहाँ कोई मन है कि राजनीतिक हिंसा का जो चलन है पश्चिम बंगाल में उस पर विराम लगाया जाए। मतलब वामपंथ को सूट करती थी राजनीतिक हिंसा तो ममता जी घायल होती थी। आज टीएमसी को भी वही चीज सूट कर रही है कि थोड़ा थोड़ा डर, डर भी चलता रहे। आंकड़े बताते हैं कि पश्चिम बंगाल में राजनीतिक हिंसा का प्रकोप रुका नहीं है, थमा नहीं है। आंकड़े उठाकर देख लीजिए। जिस बात के लिए लड़ाई हुई थी कि राजनीतिक हिंसा से मुक्ति पानी है तो वामपंथ को भगाना होगा, वामपंथ को भगा दिया जनता ने, फिर भी राजनीतिक हिंसा है वहाँ, इस पर रोक लगनी चाहिए। इसके लिए केंद्र भी जवाबदार है, इतिहास केंद्र की भी ज़िम्मेदारी पर उंगली उठाएगा, केंद्र की ज़िम्मेदारी पर भी टिप्पणी करेगा।
अब उत्तर चाहिए। ब्रॉट यू बाय केसरी मरहम एवं तैलम, वर्षों से दर्द पे सबसे ज्यादा असरदार। And Prayag PTMT bath fittings and accessories, quality बेमिसाल, लिख के ले लो।